तालाब में हाई टेंशन लाइन का तार तूटकर गिर जाने से लाखों रुपे की मच्छी उतरी मौत के घाट विद्युत विभाग की गोर लापरवाही के चलते एक हुआ बड़ा हादसा तालाब में पल रही मच्छीयां अचानक हाई टेंशन लाइन का तार तूटकर तालाब में गिरने से तालाब में पल रही मच्छीयों को बिजली ने अपनी चपेट में ले लिया जिसके कारण तालाब में पल रही मच्छीयों की मौत हो गई तालाब स्वामी ने लाखों रुपे की मच्छियां मरने की बात कही है थाना किरतपुर क्षेतर के गाउं शकरपुरी का मामला है हम आपको बताते चले की जनपद बिजनौर थाना किरतपुर क्षेतर के गाउं शिकरपुरी निवासी आसीन पुत्र काजिम अली ने अपने ही गाउं में एक तालाब में मच्छी पालन का कार्य कर रखा था कि रातरी दो बजे बजे अचानक हाई टेंशन की लाइन का तार त गया जिसके कारण तालाब में बिजली का कर्ट फैल गया तथा तालाब में पल रही मच्छीयों को बिजली ने अपनी चपेट में ले लिया जिसके कारण तालाब में पल रही लाखों रूपे की मच्छीयों की मौत हो गई हम आपको बताते चलेगी तालाब स्वामी का कहना है कि उसने वा ग्रामीन लोगों ने कई बार विद्यूत विभाग के अधिकारी वा कर्णचारियों से हाइड्रेशन की लाइन जजजर होने की बात बताई गई थी परंतु STO वज्य एवं विभाग के किसी कर्णचारी ने ग्रामीन लोगों की बात की कोई सुनवाई नहीं की सो आज नतीजा सामने है विद्यूत विभाग की गोर लापरवाही के चलते तालाब में पल रही मचलियों की मौत की जिम्मेदार स्वयम विद्यूत विभाग है आज न्यूस चैनल के लिए किरतपुर से रिपोर्टर मुहम्मद मोसिन की रिपोर्ट और मचली मर गई थी मैंने कई बार बिजली वालों से कहा कि तार आपके एकमजोर हो गया है लग बग ये पचास साल पुरानी लाइन है लेकिन आज तक उनके कान पर जून नहीं चली और रात ये सुबा पांच बजे तार गिरा है कम से कम एक लाग रुपए का मेरा नुक्तान है मचली मर गई और मैंने अभी पचास हजार बच्चा डाला दें तो ये तीसरा दिन है हुसेनपुर्वाले अली हसन है उन से लिया था तो कि ये मर गया साथ सब मर गया और कुछ नहीं बगा अब आप क्या चाहते हैं मैं तो यह चाहता हूं कि सरकार इसका मुझे मावजा दे बिजली वालों से बिजली वालों को जो है इदायत दे कि ये तार जो है बदले जाने हैं और मुझे पैसे चाहिए मेरे मावजे के और बिजली वाले मुझे पैसा दे या इस्डियों की बहुत बड़ी और इंस्प का वाता लावे